नमस्कार दोस्तों, आप सभी का इस सीरीज के अंदर हार्दिक स्वागत है। क्या आपको पता है कि हमारे अंदर एक ऐसी अद्वितीय शक्ति छिपी हुई है जिसका प्रयोग यदि उचित ढंग से कर लिया जाए ना, तो सारी समस्याओं का समाधान बड़ा आसानी से हो सकता है। आप कहोगे कि क्या है वह अद्वितीय शक्ति? उसका नाम है अचेतन मन, subconscious mind. इसके पास में इतना पावर है कि आप जो इसको कहोगे वैसा परिणाम वो आपको ला करके दे देगा। देखिएगा, हम किंग हैं, हम जो चेतन अवस्था में हैं, हम एक राजा हैं। ये अचेतन मन हमारा एक विश्वसनीय सैनिक है। हम जो इसको कहेंगे ये चुपचाप उसको वैसा कर देगा। इसके पास में इतना समय भी नहीं है कि आपने इसको सही कहा या गलत कहा जिसके ऊपर ये विचार करे। आपने कह दिया ये कर देगा। इतना विश्वसनीय सैनिक है, जैसे बाहुबली में कटप्पा है ना, कहने पर वो बाहुबली को भी मार देता है, वो नहीं सोचता है कि सही गलत क्या, ऑर्डर ऑर्डर्ड। ऐसा कटप्पा है हमारे अंदर अचेतन मन। अब होता क्या है देखिएगा कैसे ये अचेतन मन हमारे साथ में खेलता है। आपने सोचा है कि हमारे जीवन में दुख, हमारे जीवन में समस्याएं ये अपने आप आई हैं, तो ये गलत है। ये आपके द्वारा लाई गई है। ये समस्याएं, ये दुख, ये अवसाद, ये जो भी प्रॉब्लम्स है वो आपके द्वारा लाई गई है। होता क्या है कि हमारे दिमाग में कुछ कल्पनाएं चलती रहती है, कुछ सपने चलते रहते हैं, कुछ विचार चलते रहते हैं। जैसे मान लीजिए कि कोई एक लक्ष्य है जिसको आप प्राप्त करना चाह रहे हो। अब आपको यह पता चल गया कि यह लक्ष्य मैं प्राप्त नहीं कर सकता। आपके अंदर एक विचार आया कि ये तो मुझे नहीं प्राप्त होगा, ये काम तो मैं नहीं कर पाऊंगा, ये मुझसे होना मुश्किल है, कोशिश कर रहा हूं पर नहीं हो पाएगा। अब ये विचार आपके अचेतन मन के ऊपर छप गया। अचेतन मन तब भी काम करता है जब आप सो जाते हो। यह अपने प्रोसेस में लग गया कि हमने कह दिया ये हमसे नहीं हो पाएगा, अचेतन मन ने स्वीकार कर दिया इससे नहीं हो पाएगा, अब इसको करने नहीं देना है। अब आप जब भी उस काम को करने के लिए आगे बढ़ोगे ना, तो आप कुछ सही करने जा रहे होंगे, फिर भी आपसे गलत हो जाएगा और फिर आप कहोगे मेरी किस्मत खराब है, मेरी तकदीर खराब है। किस्मत और तकदीर खराब नहीं है, आपने विचार से अचेतन मन को पहले बता दिया है कि ये मुझसे नहीं होगा। अब आप उस काम को करने के लिए जाओगे तो आपकी सही गतिविधि भी गलत में कन्वर्ट हो जाएगी, क्योंकि वो आपका विश्वसनीय सैनिक है, कह दिया करेगा।
अब इसको उल्टा ले लो कि कोई ऐसा काम है जो, अ, किसी काम है जिसको आपको करना है, आपने भले कितना ही कठिन है, आपने कह दिया, आपके अंदर विचार आया मैं इसको कर लूंगा, कितना भी कठिन है मैं इसको प्राप्त कर लूंगा, इसको मैं कैसे भी करके हासिल कर लूंगा, आज नहीं तो कल, लेकिन ये मुझे प्राप्त हो जाएगा। अब ये चीज अचेतन मन की स्लेट के ऊपर छप गई। अचेतन मन सैनिक है, आपने ऑर्डर दे दिया, वो अपने काम में लग गया। अब आप उस काम को करने के लिए जाओगे ना तो कुछ गलत भी हो रहा होगा ना, वो अपने आप सही में कन्वर्ट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि अचेतन मन को आपने कह दिया कि ये मैं कर लूंगा, तो वो पूरा एफर्ट लगाएगा कि ये आपको प्राप्त हो जाए। इसीलिए लोग कहते कि हमेशा पॉजिटिव रहो, क्योंकि जब नकारात्मक थॉट और नकारात्मक विचार हमारे अंदर आते हैं तो वो अचेतन मन के ऊपर छप जाते हैं और अचेतन मन प्रोसेस करके वैसा ही परिणाम हमें दे देता है। ये पावर है अचेतन मन का। जब भी हमें कुछ चाहिए ना तो सबसे पहले अचेतन मन से मांगो कि मुझे ये प्राप्त करना है, ये चीज मेरी होनी है। एक बड़ी प्यारी कहानी है, बड़ी सत्य कहानी है। एक लड़की जो जोसेफ मर्फी को सुन करके जा रही थी, तो जोसेफ मर्फी ने ये बताया था अपने लेक्चर्स के अंदर कि अचेतन मन को आप कुछ भी ऑर्डर देते हो वो प्रोसेस करके रिजल्ट्स दे देता है। वो लड़की जब यूरोप की थी, तो वो लड़की जब ट्रेन में या बस में किसी में जो सवारी कर रही थी, जा रही थी, तो उसको एक बैग नजर आता है। खिड़की से वो एक बैग को देखती है, एक दुकान में खिड़की के अंदर बैग टंगा हुआ है, वो उसको देखती है ना, तो देखते ही उस बैग को देखते ही उसके मन में विचार आता है ये बैग मेरा है, ये बैग मुझे चाहिए, इस बैग को मैं लूंगी, आज नहीं तो कल लूंगी, लेकिन ये बैग मुझे चाहिए चाहे कितना भी महंगा हो। वो लड़की घर चली जाती है। उसने अचेतन मन को ऊपर विचार तो रख दिया, अपने आप चला गया subconscious mind के पास। वो घर जाती है, घर पे उसका बर्थडे है, उसके अंकल आते हैं, उसके पास में एक गिफ्ट है, वो गिफ्ट को खोलती है, उसमें से वही बैग निकलता है जो उस लड़की ने उस बस से देखा था। आप कहोगे ये चमत्कार हो गया, ये एक संयोग हो गया। ये संयोग नहीं है, ये अचेतन मन को बताने का तरीका है। अचेतन मन के पास सही सूचना पहुंचाना है। अब वो लड़की थोड़ी manovigyan की ज्ञाता थी, तो उसने पहुंचाने का तरीका सही रखा और पहुंचा दिया, उसको रिजल्ट्स मिल गया। अब आपको ये लगेगा बड़ी अजीब सी कहानी, ऐसा भी होता है क्या? करो अपनी लाइफ में, एक्सपीरियंस लो, उसके बाद विश्वास कर लो। आप खुद ऐसा कुछ करके देखो कि ऐसा हो रहा है कि नहीं हो रहा है, अपने आप आपको पता चल जाएगा। ये होता है दोस्तों, क्योंकि अचेतन मन एनवायरमेंट से सपोर्ट करवाता है, है ना। ये लाइन आपने सुनी होगी कि किसी भी चीज को यदि चाह लो, सच्चे दिल से उसको मांग लो, तो पूरी कायनात उसको मिलवाने में या प्राप्त करने में लग जाती है। कायनात क्या है? एनवायरमेंट। सच्चे मन क्या है? अपना अचेतन मन। अपने अचेतन मन को एक बार ईमानदारी से बताओ, वो पूरे एनवायरमेंट को आपके सपोर्ट में लगा देगा ताकि आपको रिजल्ट्स मिल जाए। ये पावर है subconscious mind का।
हमने ये भी तो सुना है बचपन में कि सच्चे मन से कोई प्रार्थना करो हमेशा स्वीकार होती है। ये सच्चे मन से प्रार्थना क्या है? आप सच्चे मन से ईमानदारी से कोई बात प्रार्थना करोगे तो वो अचेतन मन पर छपेगी और वही अचेतन मन प्रोसेस करके आपको क्या देगा? रिजल्ट्स। तो ये चमत्कार आपके अंदर है, ये ईश्वर आपके अंदर है जिसका नाम है अचेतन मन। तो जिंदगी में जब भी हमारे सामने कोई समस्या आए तो सबसे पहले किसको बताएं? अचेतन मन को बता। नेगेटिव नहीं, हमेशा पॉजिटिव बताएं। नेगेटिव बताओगे तो रिजल्ट्स भी आपको क्या मिलेंगे? नेगेटिव मिलेंगे। पॉजिटिव बताओगे तो आपको रिजल्ट्स भी क्या मिलेंगे? हमारे दिमाग में विचार बहुत लिमिटेड आने चाहिए, क्योंकि प्रत्येक विचार अचेतन मन पर छपता है और उसी अचेतन मन की वजह से हमें रिजल्ट्स प्राप्त होता है। जैसे आपने कभी चलते चलते ये गाड़ी पे ये विचार बनाया कि गाड़ी मैं तेज गाड़ी चला रहा हूं, गाड़ी मेरी स्लिप हो गई, मैं गिर गया और मेरे पांव के जबरदस्त लग गई और फ्रैक्चर हो गया। आपने ऐसी कल्पनाएं की, एक विचार किया, वो अचेतन मन पर छप जाएगा। आज नहीं तो पांच साल बाद, पांच साल नहीं तो दस साल बाद वो रिजल्ट के रूप में कन्वर्ट होकर के आपको मिल जाएगा। ये लिख के ले लो, ये manovigyan का, ये subconscious mind का पावर है। ये मैं आपको ये दस दस मिनट की सीरीज में मूल बातें बता रहा हूं, है ना। इसकी थ्योरी बताने बैठूं तो शायद मेरी उम्र खत्म हो जाए और मैं अचेतन मन को नहीं समझा सकूं। इसीलिए एक सिंपल लाइन में खत्म करना चाह रहा हूं इसको कि जब भी कुछ मांगो, जब भी कुछ चाहो तो सकारात्मक रूप से, ईमानदारी से, एकांत में, सच्चे मन से अपने अचेतन मन को बताओ। बताने के लिए कुछ नहीं करना है, विचार लाना है। विचार पॉजिटिव हो, विचार सकारात्मक हो, वो अपने आप अचेतन मन के ऊपर छप जाएगा। अचेतन मन आपका कटप्पा है, आपका विश्वसनीय सैनिक है, अपने आप वो उसको रिजल्ट में कन्वर्ट कर देगा, आपको कुछ नहीं करना है। ये सिंपल लाइन है। अब इसको आप समझने बैठोगे तो बहुत लंबा चला जाएगा, है ना, बहुत लंबा पूरा एपिसोड बन जाएगा, आप पता ही नहीं चलेगा। मैं सिंपल तरीका बता रहा हूं। आपको सुख चाहिए, हमारे अंदर विचार सारे सुखी सुखी लेकर के आओ। आपको दुख चाहिए, हमारे दिमाग में विचार सारे दुखी दुखी लेकर के आओ। दुख वाले विचार लाओगे, गम वाले विचार लाओगे, अचेतन मन के ऊपर छपेंगे, उसका परिणाम आपको मिलेगा। सिंपल सा तरीका है। कोई लड़का लड़की आपको छोड़ के चला गया, आपका ब्रेकअप हो गया, अब आप ये रो रहे हो, दुखी हो गया मैं, जीवन में सब कुछ बर्बाद हो गया, उसके बगैर मेरे जीवन में कुछ नहीं है, ऐसे विचार हमारे मन में आ रहे हैं, वो अचेतन मन में छप रहे हैं। वो आपको अपने आप डिप्रेशन में ले जाएगा, अपने आप तनाव में ले जाएगा, अपने आप सुसाइड थॉट्स क्रिएट करवा देगा और आपको खत्म कर देगा। लेकिन ब्रेकअप होने के बाद में विचार ऐसा आ रहा है, कान में ईयरफोन लगा रहा है, हम सोच रहे हैं उसको मुझे मिल गया है, उसके साथ में हमारी शादी हो गई, ऐसे हम गाड़ी पर घूम रहे हैं, वहां घूमने के लिए गए, ये पिकनिक स्पॉट्स पर हम आनंद ले रहे हैं, ऐसे विचार लाओ अपने दिमाग के अंदर, अपने आप उस अचेतन मन पर यह चीज छपेगी, पांच साल या दस साल के बाद में रिजल्ट कन्वर्ट होकर वापस आपको मिल जाएगा। यह हमारे ऊपर निर्भर है।
सुखी रहना है, दुखी रहना है, जैसे विचार लाओगे अचेतन मन पर छपेगा और वैसा ही परिणाम आएगा। आपको सफलता चाहिए, बार बार अचेतन मन को सच्चे मन से बताओ, ऐसे है ना, इस बार मुझे सक्सेस मिलके रहेगी, इस बार मेरे नौकरी लग के रहेगी, इस बार मेरा बिजनेस सफल होकर के रहेगा, इस बार मैं कर दूंगा। बार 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 रिपीट करते हुए बताओ, अच्छे विचारों के साथ में कल्पनाएं करो कि हमारा बिजनेस सफल हो गया है, लोग इतनी इज्जत कर रहे हैं, वो हो रहा है, वो हो रहा है। सोचो दिमाग के अंदर, सारा अचेतन मन पर छपेगा और वो जो आपका सपना है वो 5 दिन के बाद, 10 दिन के बाद, 1 साल के बाद, 2 साल के बाद हकीकत बनकर के लौट जाएगा और ये लौटाने का काम करेगा आपका अचेतन मन। बताओ इससे बढ़िया पावर किसी के पास में कुछ है? चुंबक है एक तरीके से, जिस प्रकार से एक चुंबक अपने से ज्यादा वजन को उठा सकती है, ठीक उसी प्रकार अचेतन मन है कि हमारे जीवन में हमें जितना चाहिए उससे कई गुना ज्यादा उसके पास भरा हुआ है। बस हमें एक सही तरीके से उसको बताना है कि ये ऐसा करना है। वो प्रोसेस अचेतन मन जब आप नींद में होते हो, सोते रहते हो, तब भी ये प्रोसेस करता है, तब भी ये काम करते रहता है। ये अचेतन मन का पावर है मेरे दोस्तों। इसीलिए हम सबसे, यानी क्या ना, हम ब्रह्मास्मि सुना है ना आपने, बिल्कुल हैं। बस आपका रिजल्ट्स आपके पास, आपका सुख आपके पास, आपका ईश्वर आपके पास, ये नेचर आपका सपोर्ट तब करेगा जब आप सकारात्मक रूप से विचार लाओगे, वो अचेतन मन पर छपेंगे, अचेतन मन प्रोसेस करेगा तो आपसे वो सही तरीके से ही काम करवाएगा। यदि आपने ये सोच लिया कि मुझे ये प्राप्त नहीं हो सकता है, कि जैसे आप उदाहरण के लिए आपने ये सोच लिया यार नौकरी में 50 लाख बच्चे बैठ रहे हैं, 20 लाख बच्चे बैठ रहे हैं, 10 लाख बच्चे बैठ रहे हैं, इतनी भीड़ में मुझे क्या नौकरी मिलेगी, मुझे नहीं लगता कि नौकरी मिलेगी, भले पढ़ रहा हूं पर कुछ नहीं होगा। फिर जैसे ही आप पढ़ने के लिए बैठोगे ना, मूवी देखने का मन होगा, जैसे पढ़ने के लिए बैठोगे ना, घूमने का मन होगा। ये अपने आप नहीं हो रहा है, या आपने कहा है अचेतन मन को, इसीलिए वो मन करवा रहा है। अचेतन मन को आप पहले 10 लाख बैठो, 15 लाख बैठो, मुझे तो एक सीट चाहिए, मैं इस बार निकाल लूंगा और ये सीट मेरी है, मेरी होकर के रहेगी। अब आप घूमने जाओगे ना, तब आपका मन होगा घर जाऊं मुझे पढ़ना है, है ना, बाहर होंगे मैं घर जाऊं मुझे पढ़ना है, सुबह उठोगे मुझे जल्दी उठना है मुझे पढ़ना। अपने आप नेचर सपोर्ट करेगा यदि आप पॉजिटिव तरीके से अपने अचेतन मन को बताओ। बताओ इससे बढ़िया पावर और क्या हो सकता है। ये जो मैंने आपको 10 मिनट में बताया ना, ये किताब का सार है। अब वो किताब क्या है, क्या चीज नहीं है, वो मैं आपको बाद में बताऊंगा। आपको 7 एपिसोड ऐसे देखने हैं। अगली क्लास के अंतर्गत अपन बात करेंगे कि हमें सपने क्यों आते हैं, सपने कैसे आते हैं, सपनों का हमारे जीवन के ऊपर क्या प्रभाव है। आज एक इंट्रोडक्शन था पहले एपिसोड में, अगली क्लास के अंतर्गत अपन वो पढ़ेंगे। मुझे लगता है, आशा है कि आपको ये क्लास अच्छी लगी होगी, एपिसोड अच्छा लगा होगा। बढ़िया लगा हो तो शेयर करें, सब्सक्राइबर करें, अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें और उनको भी बताएं कि हमारे पास में कितनी अच्छी शक्ति है। ऐसे ही शानदार और जानदार वीडियो के लिए आप हमारे चैनल से बने हुए रहिए। Thank you so much. Radhe Radhe and जय हिंद। मिलेंगे अगले एपिसोड में, तब तक के लिए मुझे दीजिए आज्ञा।